अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अब सिलसिला शुरू हो रहा है Euler's numbers को Integrate करने का। आप जानते हैं ई कांस्टेंट होता है, 2.7 समथिंग इसकी वैल्यू होती है और ये natural logarithm की बेस होती है। अगर कभी भी ई हमारे पास Integrate करने के लिए आए तो हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करना होता है। Integration ऑफ ई की power x is equals to e की पावर x plus सी, यानी कि जो सवाल वही जवाब। मगर हमेशा की तरह हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले एक शर्त पूरी करनी होगी, और वो शर्त क्या है जो हर फॉर्मूले के लिए है कि फॉर्मूले में जहां x लिखा है, आप सवाल में देखें कि x की जगह वहां क्या लिखा है, और जो भी x की जगह लिखा है उसका डेरिवेटिव आपको dx के साथ लिखना होगा। जब आप उसका डेरिवेटिव dx के साथ लिख देंगे, जब आप डेरिवेटिव इस integral के फ्रेम में लिख देंगे, प्रोवाइड कर देंगे, तो फिर गो ऑन होगा, आप फिर ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं और जो डेरिवेटिव होगा वो integral सिंबल्स के साथ ही ख़त्म हो जाएगा। यूं रिवर्स हो जाएगा प्रोसेस और हम Integrate करने में या एंटी डेरिवेटिव लेने में कामयाब हो जाएंगे। यहाँ पर अगर आप e की पावर देखें तो वह है 2 माइनस थ्री एक्स। 2 का डेरिवेटिव होता है 0 और माइनस थ्री एक्स का डेरिवेटिव माइनस थ्री, क्योंकि आप जानते हैं जब भी वेरिएबल की पावर 1 हो उसका कोफिशिएंट ही उसका डेरिवेटिव होता है। तो यहाँ x की पावर 1 है और x का कोफिशिएंट माइनस थ्री है, इसलिए यहाँ पर, अ, माइनस थ्री ई की पावर का डेरिवेटिव है, जो फॉर्मूले में e की पावर असल में x है। यहाँ पर इस फॉर्मूले में भी, अ, जब तक आप e की पावर का डेरिवेटिव नहीं प्रोवाइड करते आगे नहीं बढ़ सकते थे, मगर यहाँ क्योंकि e की पावर x है और आप जानते हैं x का डेरिवेटिव 1 होता है और dx के साथ 1 हमेशा लिखा होता है, इस वजह से यहाँ फॉर्मूले में 1 मेंशन नहीं किया जाता। अदरवाइज ये रिक्वायरमेंट है कि जो भी e की पावर है उसका डेरिवेटिव dx को दें और फिर जो सवाल था वो एज it is जवाब में लिखकर प्लस सी लिखें फॉर एनी पॉसिबल कॉन्स्टेंट और अपने जवाब को पैक करें। तो यहां हम Integrate कर रहे हैं e की पावर 2 माइनस थ्री एक्स और आप देख सकते हैं 2 माइनस थ्री एक्स का डेरिवेटिव माइनस थ्री है, 2 का डेरिवेटिव 0, माइनस थ्री एक्स का derivative minus three, it means we need here negative 3। तो आप dx के साथ माइनस थ्री लिखेंगे, उसको बैलेंस करने के लिए बाहर भी डिनोमिनेटर में आपने माइनस थ्री लिखा, यानी कि एक तरह से आपने माइनस थ्री से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा दिया। e की पावर 2 माइनस थ्री एक्स, यहाँ माइनस थ्री आ गया और dx। बस अब हम आसानी से फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं और हमारा जवाब होगा 1 ओवर माइनस थ्री। ये सवाल एज it is आ गया, e की power 2 minus three x plus c.
सो होपफुली आपको बहुत ही आसान तरीन सवाल समझ में आया होगा। अब हम एक और Euler's Number से रिलेटेड सवाल करते हैं। एक और सवाल हमारे सामने, यहाँ पर भी अब हम यही करेंगे, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, मगर फॉर्मूले में e के ऊपर पावर में x है और फॉर्मूले में जहाँ x होता है हम देखते हैं सवाल में उधर x की जगह क्या लिखा है। तो सवाल में x की जगह लिखा है three x square plus two, मतलब जब तक हम three x square plus two का डेरिवेटिव यहाँ डी एक्स के साथ नहीं लिख देते हम ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते। अब ज़रा हम डेरिवेटिव नोट करते हैं, तो थ्री एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव बनेगा सिक्स एक्स और टू का डेरिवेटिव जीरो। अब सिक्स एक्स में से एक्स तो ये रहा, क्योंकि वेरिएबल तो वैसे भी हम खुद से नहीं ला सकते, मगर हम कोई भी नंबर तो खुद से ला सकते हैं, तो एक्स ये रहा, सिक्स हम ले आएंगे। यहां अभी मैंने सिर्फ अरेंज किया है, x पहले था, x को मैंने बाद में लिख दिया क्योंकि अब मैं e की पावर का डेरिवेटिव यहां लिखने की तैयारी कर रहा हूं और यहां पर हम जानते हैं कि सिर्फ और सिर्फ सिक्स की कमी है, तो सिक्स लाने के लिए एक सिक्स हमने बाहर लिख दिया डिनोमिनेटर में और एक सिक्स हम वहां लिख देंगे मल्टीप्लाइंग फॉर्म में। तो डिनोमिनेटर वाला सिक्स डिवाइड कर रहा है, वहां पर जो सिक्स होगा x के साथ वो मल्टीप्लाई कर रहा होगा, यूं सिक्स बैलेंस भी हो गया। अब यहां पर e की power three x square plus two into six x d x, तो e के ऊपर जो पावर थी उसका डेरिवेटिव अब यहाँ मौजूद है, यानी कि अब हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। और ये फॉर्मूला कहता है जो भी e है उसको उसकी पावर के साथ एज it is जवाब में लिख दीजिए। तो integration is equals to one over six और जो भी e है जिस पावर में भी है एज it is लिख दिया जाएगा three x square plus two और आगे किसी पॉसिबल कांस्टेंट के लिए हम हमेशा की तरह सी लिख देंगे। और ये सिक्स एक्स और ये इंटीग्रल सिंबल्स, वो डिफरेंशियल, ये सब कुछ ख़त्म हो जाता है जब हम बाकायदा तौर पे Integrate कर लेते हैं या फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर एक और बात काबिल ज़िक्र यह है कि अगर आप चाहें तो आप इस पूरे सवाल को वेरिएबल x से वेरिएबल u में कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी और वेरिएबल में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम पिछले, अ, सवालात में ऐसा करते रहे हैं। तो इसका एक और तरीका ये भी हो सकता है कि आप यहाँ e की पावर को u consider कर लें। तो यहाँ पर जो e की पावर है वो सिंपल एक वेरिएबल के तौर पर है, यानी कि x। तो यहाँ पर भी जब आप u suppose कर लेंगे तो e की पावर सिंपल एक वेरिएबल के तौर पर आ जाएगा, यानी कि u के तौर पर आ जाएगा। तो आप चाहें तो इस पूरे सवाल को u के तौर पर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको ज़रा मेथड टू से भी करके देखते हैं। यहाँ पर अब हम जो भी e की पावर है, ताकि वो फॉर्मूले से परफेक्ट मैच कर जाए, हम e की पावर को u मान लेते हैं। अब जब हम e की पावर को u मान रहे हैं तो यहाँ dx का भी इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ कह रहे हैं कि with respect to x integrate करो, और हम u में कन्वर्ट करें सवाल को तो हमें भी अब dx नहीं चाहिए, हमें du चाहिए। उसके लिए differentiating both side with respect to x, तो सबके साथ हम d over dx लिख देते हैं।
अब आप जानते हैं ये तो बन गया d u over d x और थ्री एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव सिक्स एक्स, टू का डेरिवेटिव जीरो, जो कि लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब x एक तरफ कर लें तो डी एक्स वहाँ जाके x से मल्टीप्लाई होकर x डी एक्स हो जाएगा और सिक्स यहाँ पर आकर डिवाइड करेगा, तो ये बन जाएगा d u over six is equals to x d x. मतलब ये जो x डी एक्स है ये अब गायब हो जाएगा और इसकी जगह डी यू ओवर सिक्स आ जाएगा, और ये जो e की power three x square plus two है इसकी जगह u आ जाएगा। तो अब देखते हैं सवाल की जो नई शक्ल आई u की फॉर्म में वो क्या बनी। Now I equals to integration of x d x तो ख़त्म हो गया, इसकी जगह डी यू आने वाला है, डी ओवर सिक्स, और e की power three x square plus two था, ये सिंपल हो गया e की power u into d u over six. ये जो वन ओवर सिक्स है इसको बाहर निकाल लेंगे क्योंकि कोएफिशिएंट का ना इंटीग्रेशन में ना डिफरेंशिएशन में कोई ताल्लुक नहीं होता, वो सिर्फ जवाब से मल्टीप्लाई होता है। तो वन ओवर सिक्स बाहर आ गया और अब हमें सिंपल इंटीग्रेट करना है ई की पावर यू डी यू को। अब देखिए with respect to u, u का डेरिवेटिव तो वन होता है और वन तो यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है। इस, इसका मतलब क्या हुआ कि हम अब यहाँ पर वन ओवर सिक्स के आगे ई की पावर यू को इंटीग्रेट करते हुए सिंपल ई की पावर यू लिख देंगे और आगे हमेशा की तरह प्लस सी। अब उधार वापस हमने u माना था थ्री एक्स स्क्वायर प्लस टू को, तो यहाँ पर भी हम u की जगह three x square plus two लिख देंगे। तो उम्मीद है आपको दोनों ही मेथड से सवाल बहुत अच्छे अंदाज से समझ आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में हम इसी तरह के कुछ और सवाल भी करेंगे। फॉर द टाइमिंग अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर।